तुम धुकूटूमं तु टेगविला यूटूप चैनल स्वीडियो में हम देखने वाले हैं हाउटू एड़िट यूर्वीडियो और स्प्लाइश है जी यां कि दोस्तों वीडियो एडिटर में आपको वीडियो कैसे एडिट करना है कैसे वीडियो एडिटिंग करना है इस वीडियो में हम दिखने वाले हैं सबको आपको देखके समयने आ गया हुगा कि यह एक वीडियो एडिटर है जिसके अंदर में आप प्रॉपर वीडियो एडिटिंग कर पाएंगे और यहाँ पर आप दिख सकते हैं कि इसमें बहुत सारी क्लिप्स को तो आप जोड़ सकते हैं इस तरह से पहले दिखाए गया है नेक्स्ट में आपको आधे हाफ स्क्रीन को स्प्रेट करके एडिटिंग कर सकते हैं इसके लावा धेर सारी सके अंदर में इफ्यक्ट डले हुए हैं जिनको आप यहां पर यूज कर सकते हैं तो हम यहां गैट स्ट अबटन है और यहां पर हमें अलाव कर देना मीडिया आपर तक्या कर दोесक्र यहां Mooव तो यहां मैं वीडियो आरहे हूँ ऊठाने के बाद में दोस्तों यहां पे मैं दूसरा वीडियो जपा ले रहा हूँ और नीचे अख्लिक कर दे है उसको आप change कर सकते हैं जो भी आप उस project का title मतलब video का जो title अखना चाते हैं कि मैं a title दे रहा हूं जो दे रहा हूं इसके बाद youtube में आप ढालना चाते हैं तो यूटीब का size होगा aspect ratio अगर यूटुब Shorts बना रहे हैं तो Marshals का कर सकते हैं अगर आप यहां पर इंस्ट्राग्राम सब्सक्राइन इसके भी आप डालना चाहते हैं वीडिइओ को उस एसको हम यहां 있ертв कर दिए इसके बार किलिकर देता हूँ दोस्तों तो यह अए हमारा लोडे के बाद में इसका छो ओडाले एक मैंने एक video अठा लिया है और उसको हम यहां पर edit करने वाले हैं तो इस video को मैं हटा देता हूं ये क्योंकि दूसरा वीडियो है तो इस video को select करके esao कर देता हूं इसका न prophets वाद में ili कि आपको औरियो है आप देख सकते हैं यहीं प्रहुंअ अप्ष्ण दिया है मीडियो वीडियो की जो 22 को फूलने का यह लिए धर से आप फोल सकते यह उसी जाएंगे पर क्लिक करेंगे फिर से आप देख सकते हमें split वाला option आ रहा है तो हमें आप split कर देंगे और अब जो बीच वाला part उसे में delete करना है तो नीचे सबसे आखरी में option दिये गया है delete का तो हम delete पर click कर देंगे वह हमारी जो पार्ट जो में नहीं चाहिए था वहां से हट चुका है दोस्तों इसके बार में दोस्तों यहां पर हमारा आपको बैक पर क्लिक करना है लिखने के बाद में दोस्तों इसको कहाँ ड्रॉप करके कहा रखना चाहते हैं उसको वहाँ पर रख दीज़े इसके बाद में आपका जो आपने लिखा है उसका कलर वगर Biraz चेंच करना चाहते हैं तो नहीं है काफ अच्छी ह यहां दिये गए हैं इसके लावा यहां पर आपका जो बैक्ग्राउंड की आप अकर इसको कम जाद रखना चाहते हैं उसको तो इसको पार्शियली आप जो है ट्रांस्वरेंट भी कर सकते हैं वेग्राउंड को इस तरह से इसके अलावा फॉंट वाल ऑप्शन है जहां पर ने करें परेयंड कर सकते हैं इसके लावा बैक्ग्राउंड को अप्शन जो मैं देख बता है छुका हूं अलाइनमेट आप इसका बीच में, ने सकते हैं कम करना चाते हैं तो कम भी कर सकते हैं इस तरह से अगर उसको आंगे पीछे किसकाना है तो बस सिंपली आपको उसको क्लिक कर लेना है वो सेलेट हो जाएगा और फिंगर से आप उसको यहां वहां खिसका भी सकते हैं पीछे ले जाते हैं तो पीछे ले जाएए आंग और बाद दूस्तु हैं जैसे blank वाला option है अगर आपको पास में और option है Ala emotion have a blank को probly her unique के सामने डाल सकने खाली यहां वर कोई text अपना रख रहे है तो text डाल सकते हैं खाली जगह पे और इस तरह से उसको जो है mission सकते हैं a couple कौhte को अपने लुए गता रखना ब्लैंक जगा पर यूज़ कर लिए इसके बाद में आपको यहां साउंड वाले उप्शन में आप प्लिक करिए तो यहां पर आपको बहुत सारी अलग-लग अगर आपको इसके पीचे में कोई म्यूज़र करनी है तो हमारा साउंड नॉर्मल वीडियो हो गया तो म्यूज़र के लिए आप देख सकते हैं उपर में हमारा प्रो वर्जन है इसके लेना पड़ेगा उसके बार में आपको इसकी म्यूज़र मिलेगी दूस्तों तो यहां और इंपोर्ट म्यूजिक वाला उप्शन है और इंपोर्ट म्यूजिक वाला इंपोर्ट म्यूजिक ता उप्शन भी दिया है दोस्तों जिस पर आप क्लिक कर सकते हैं और इंपोर्ट फ्रॉम फाइल्स पर क्लिक करके आप जो है म्यूजिक को उठा सकते हैं जहां पर भी जहां से स्लेट कर ली दोस्तों इसके बाद में इसको आपको एड़ पर क्लिक कर देना है आप देख सकते हैं हमारे म्यूजिक यहां पर एड़ हो चुका है यह मुझा अधो चुका है दोस्तों मुझा ऐसा लग रहा है लेकिन क्योंकि यह यह music pro version के लिए है तो music लेने के बाद में शायद ये सेफ करने नहीं देगा चलिए देखेंगे आंगे सेफ करने देगा कि नहीं देगा फिलाल हमने music वहाँ एड कर ली है अगर आपको इसमें दोस्तों voice डालना है अपनी खुद की voice डालना है तो यहाँ पर देखेंगे सबसे voice रिकॉर्ड करके डालेंगे वह भी यहाँ पर cut copy paste आप यहाँ पर कर पाएंगे दोस्तों तो बिल्कुल सब कुछ दोस्तों सारे option आपको समझ्या आगे हूंग यह सारे option करने के बाद में आपको simply अब यहाँ पर वीडियो को आपको save करना है दोस्तों तो उपर setting वाला वशन है बैटन है हमारा यहाँ पर हमने प्रोजेक्ट डलाई हुआ है उपर आपका एक option और देखने को मिल रहा है तो यहाँ पर आप दिख सकते हैं कि जैसे हमने save करने का option मागा तो उन्होंने हमें आप पर pro version में music क यूज कर लिए था तो हम यहाँ से music को delete कर देते हैं अब आप देख सकते हैं pro version वहाँ से हट गया है और अब जो है यहाँ पर हमें सीधे उपर click करना है यह आप से पूछेगा आपको HD में save करना है तो file का size आपको बता दे रहा है frame per second क्या रखना है आप उसको change कर सकते हैं अब सब करने के बाद में save पर आपको click कर देना है तो आप देख सकते हैं हमारे वीडियो है वह यहाँ पर save हो रहा है और होने के बाद में हमारा video जो है save हो चुका है gallery में जाके और हम उसको जो है वहाँ से जाके दोस्तों save वीडियो को जहां भी upload करना है उसको आप महां से अब लोड कर माएंगे दो